असलाम लीकुम दोस्तों अमीद करता हूँ कि आप सब लोग क्यारियर से होंगे और गाइस आज किस वीडियमे आप लोग बताऊँगा कि आप लोग फेस्बुक पेज को पर्मेनेटली कैसे डिलीट कर सकते हो गाइस आप लोग ने देखा होगे जब भी आप लोग फेस्बुक पेजिज कर लिये हैं तो आप लोग अगर उनको हमेशा का लिए डिलीट करना चाह रहे तो आप लोग कैसे कर सकते हैं तो गाइस यही आप लोग आज की वीडियमे बताना है तो गाइस आप लोग ने इस वीडियो को जो ला सक जरूर देखना है तो उसके जा सको कि आप लोगों ने कैसे डिलेट करना है उनको ठीक है तो आप लोगों ने करना कि अपने Facebook Ecだ अपने Facebook काउं टको Agn को लॉगई न करना है उच्किаем आप लोगों ने यहां पर सकतुछनी पर आप लोगों ने loud को account को login करना है और इसके बार आप लोगोंने यहाँ पर arrow के उपर आप लोगोंने क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगोंने manage pages में चले जा जाना है ठीक है जैसे आप लोगो manage pages में जाएंगे जितने भी pages आप लोग के facebook account के उपर create है ठीक है तो मैं इनको डिलीट करना चाहरू हूँ मैं करूँगा मैं यहां पर एक पेज पर जैसे यह गिफ टुटोडियल के नाम से फेस्बूक पेज मैं इसके ओपर क्लिक करूँगा यहां पर से प्रॉसी सेम आप लोग भी ऐसे करते होंगे लेकिन आप लोग को जो फेस्बूक पेज डिलीट नहीं होता ठीक है अब मैं यहां से स्क्रॉल डॉन करता हूँ तो हम लोग को यहां पर रिमूव पेज में डिलीट यूर पेज का बटन अजला रहा है अब इसके सामने हमें एडिट का बटन अजला यहां पर आ अपकर आप लोग क्लिक करते हो तो अब आप लोगो यह बोला जा रहा है कि पर्मेंटली डिलीट गिव डिटोरियल्स, ठीक है, तो मैं यहाँ पर जैसे क्लिक करूँगा, और इसके बाद यह मुझसे पर्मिशन मांग रहा है, तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर दूँगा, तो यह पेज जो मेरे पास हमेश पैज के नई ऐसकी बने, आपके पास गैसे क्यों पर्मेंटली डिलीट हो गया, मेरे पास, पूर आपके पास अगर डिलीट नहीं ओरा, तो क्यों नहीं हो राए, तो एक यह जाता हूँ, और, यहाँ पर डिलीट पेज में गेंग जाते हैं, तो इसके बाद देखे है, यह page کو अगर मैं यहां पर delete वीडियोब को करता हूँ ठीक है delete तो यह चोदा दिन तक जो पेज जोंवो मेरे पास यहाँ पर available रहेगा ठीक है जहाँ से अगर देखे बाँ जहाँ से delete page की request कर देता हूँ ठीक है उसके बावचूत भी ये पेज जब वो मेरे पास देखे ये कह रहा है कि you can cancel the deletion within 14 days ठीक है आप लोग के पास भी जब वो same यही message आ रहा होगा कि देखें आप लोग जब भी किसी Facebook page को delete करने लगते होंगे तो आप लोग के पास यह आप चाहिता है जी अगर आपका page जब वो ये deletion mood में चला गया है लेकिन page भी delete नहीं हुआ आप लोग के पास 14 days का time है अगर आप लोग का mind चीज नहीं चाहिता है कि अगर आप आप फेस्बूक page को delete नहीं करना चाहिए आप लोग उसे accidentally delete your page का button जो है वो press हो गया था तो आप लोग अपने page को दुबारा से recover कर सकते हो लेकिन अगर 14 दिन के बाद आप लोग अपने page को recover नहीं करते तो उसके बाद आप उस page को permanently तो पर delete कर सकते हो जैसा कि मैंने यहाँ पर give tutorials का page आपके सामने जो है वो delete किया था ठीक है अब मेरे पास for example तो पर ये एक और music for you का page है जो के online show store है ठीक है इसे बाद मैं क्लिक करता हूँ then यहाँ से मैं setting में चला जाता हूँ ठीक है again settings में यहाँ जाते हैं मेरे खाल से मैंने इसका भी मतलब request कर दी हुई थी अब यहाँ जाते हैं जी delete your page तो देखें यहाँ पर भी permanently delete online show store कि मैंने इसको 14 days पहले मैं request कर दी थी delete page की और आप मेरे पास यह पर permanently delete का option आ चुका है ठीक है तो आप लोगों ने भी ऐसे करना है 14 days के बाद जो आप लोगों ने डिलेट के पहले आप लोगों यहाँ पर लिस्ट में नसर नहीं आ रहा तो ऐसे ही आप लोग भी जो पेजिस आप लोगों ने एक्सिडेंटली क्रिएट कर लिए हुए आप उनको पर्मेरेटली तो पर जो वो डिलेट कर सकते हो तो गईस उम्हाइद करता हूं कि आप लोगों यह वीडियो पसान लाइए होगे अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को आप लोगों ने लाइक और शिर्क्राइब करना है अपने दोस्तों को साथ में चैनल पढ़ झाल झाल